हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं Torus palatinus, जो कि इम्पॉर्टेंट है for the university as well as for NEET MDS and इसमें से एमसीक्यूज पूछे जाते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले समझते हैं Torus palatinus होता क्या है। Torus, it means the hard surface और द सॉलिड सरफेस जो कि कॉन्वेक्स इन शेप होता है, दैट इज कॉल्ड टोरस। और पैलेटिनस क्यों बोला गया है? बिकॉज ये पैलेट पे हो रहा है। ओके, सो Torus palatinus आप समझते हैं। जो Torus palatinus है इज अ स्लोली ग्रोइंग, ये धीरे धीरे ग्रो होता है। ये फ्लैट और बेस्ड बोनी प्रोट्यूबरेंस है और एक्सक्रेसेंस है। इट मीन्स जो बोन्स है, लाइक पैलेटल बोन्स है, आप ये फिगर में देख सकते हो, ये जो प्रोट्यूबरेंस है वो पैलेटल बोन्स का ही प्रोट्यूबरेंस है। ये फ्लैट होता है और बोन से ही प्रोट्यूबरेंस होता है इसका। Occur in the midline of the hard palate. Okay, hard palate के मिडलाइन पे आप देख सकते हैं, दिस इज अ मिडलाइन, इस पे है। हेरिडिटरी कंडीशंस माना गया है इसे। नाउ CLINICAL FEATURES की अगर बात करें तो incidence of Torus palatinus is 20% to 25%। So 20 to 25% देखा गया है इंडिविजुअल में ये Torus palatinus. Womens are affected more, okay, ये याद रखेंगे। जो रेशियो होता है टू इज टू वन का होता है, लाइक वुमेन में 2 होगा एंड 1 मैन में होगा, ऐसा देखा गया है। But occur at any age, किसी भी एज में ये हो सकता है, whether it is adult, children या फिर एल्डरली पीपल में, किसी में भी देखा गया है। बट पीक इंसिडेंस जो होता है before the age of 30 years, 30 years के पहले पहले ये ज़्यादा प्रोट्यूबरेंस होगा, ज़्यादा देखा गया है। और इसमें आउटग्रोथ जो होता है in the mid line of the palate, जो मैंने पहले बताया था आपको, may assume a variety of shapes. ये सिर्फ एक शेप्स का नहीं होता, लाइक कॉन्वेक्स बोल सकते हैं, ये फ्लैट हो सकता है, ओवल शेप हो सकता है, तो कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होता इसका। फ्लैट और स्पिंडल शेप, नोड्यूलर और लोब्यूलर टाइप का भी ये दिखता है। और ओकेशनली ये ब्लांच्ड हो जाता है, लाइक, uh, वाइटिश सरफेस, जब हम लोग टिश्यू में अगर प्रेशर डालते हैं तो वाइटिश हो जाता है, तो वो ब्लांचिंग भी दिखता है कभी-कभी इसमें। And may become ulcerated if traumatised, अगर कोई ट्रॉमा लग गया इसके ऊपर तो वो अल्सर्स हो जाते हैं इसके ऊपर।
Torus itself composed of either dense compact bone or shells of compact bone with center of cancellous bone. या तो ये पूरा डेंस कॉम्पैक्ट बोन से होगा या तो फिर कॉम्पैक्ट बोन शेल्स में होगा और इसके बीच में कैंसलस बोन्स होंगे। ओके, ये ऐसा भी हो दिख सकता है और ऐसा भी होता है, दोनों टाइप का होता है। कॉम्पैक्ट बोन भी कंप्लीट होगा या फिर shells of compact compact bone होंगे, उसके बीच में कैंसलस बोन्स होंगे। ओके, और अगर हम रेडियोग्राफिक देखें तो visible on intra oral palatal radiograph, जो पैलेटल रेडियोग्राफ हम लोग लेते हैं उसमें ये आपको दिखेगा। लाइक अगर सपोज हमने पैलेटल रेडियोग्राफ दिया है तो ये देखिए, this is your radio opacity, ये दिखा रहा है आपका Torus palatinus. ओके, अगर हम treatment की अगर बात करें तो treatment ये बिनाइन है और नेवर बिकम मैलिग्नेंट। ओके, ये मैलिग्नेंट नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, इसको ट्रिम कर सकते हैं बोन को। ओके, इंसिजन देके इसको हम ट्रिम कर देंगे, पूरा फ्लैट कर सकते हैं इसको, because ये बिनाइन है, ये स्प्रेड नहीं होगा। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहा है, ये डिस्कम्फर्ट नहीं क्रिएट कर रहा है, तो एज it is जैसा है वैसे ही छोड़ देंगे। ओके, treatment की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइज़ ये छोटा टॉपिक था, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूँगा। Thank you so much.